हाय गाइज, तो फिर से एक नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो वीडियो है ना गाइज, वो Chat GPT से रिलेटेड है, ठीक है। क्योंकि जो Chat GPT का जो न्यू अपडेट आया है ना, Chat GPT 4o, उसमें बहुत सारे ऐसे फीचर्स ऐड हुए हैं जो कि अभी से मिलना स्टार्ट हो गया है। अगर आप Chat GPT को लॉगिन करेंगे तो देखेंगे कि जो काम आप Chat GPT से प्रॉम्प्ट डाल के टेक्स्ट लिख के करवाते थे, वो भी चीज़ें तो हैं ही, और वो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो गया है। जो चीज़ें पहले एक मिनट में करता था वो अब थर्टी सेकेंड में कर रहा है। बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो गया है Chat GPT 4o में, ठीक है। और यहाँ पे क्या किया है कि जो चीज़ें पहले पेड में मिलता था, Chat GPT 4 हम प्लस मेंबर लेते थे, ट्वेंटी डॉलर के अप्रॉक्स में पे करते थे, तब जाके मिलता था कि इमेज अपलोड कर सकते हैं, एक्सेल फाइल को अपलोड कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें कर सकते हैं, जो कि पेड में मिलता था, उसके लिए पैसे देना होता था। अब वो सारी चीज़ें फ्री हो गए हैं। अगर आप Chat GPT पे जाएंगे तो इमेज भी अपलोड कर सकते हैं, इमेज अपलोड करके कुछ भी पूछ सकते हैं, कोई भी फाइल अपलोड कर सकते हैं, वीडियो अपलोड कर सकते हैं। ये सारे फंक्शनलिटी आ गए हैं जो कि अभी से आप यूज कर सकते हैं। तो इसी के बारे में आज के वीडियो में मैंने बताया है कि कैसे यूज करना है Chat GPT 4o को। तो गाइज चलिए जल्दी से चलते हैं अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे और सारी चीज़ें देखते हैं। तो गाइज सबसे पहले अपने लैपटॉप या फ़ोन में Chat GPT को ओपन कर लेना है और वहाँ पे Chat GPT को लॉगिन कर लेना है, ठीक है। फिर यहाँ से स्टार्ट होता है सारा प्रोसेस, ठीक है। जैसे कि पहले हम लोग क्या करते थे, Chat GPT पे बस प्रॉम्प्ट डालते थे, वो भी टेक्स्ट में, एंड उसका वो आंसर देता था, उसका सॉल्यूशन देता था, ठीक है। तो पहले वाला जो चीज़ें था ना कि टेक्स्ट में प्रॉम्प्ट डालते थे, आंसर देता था, वो थोड़ा सा स्लो था, लेकिन Chat GPT 4o जब से आया ना, वो भी फास्ट हो गया। तो सबसे पहले गाइज उसको एक बार चेक करते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे मैं एक एग्जाम्पल पूछता हूँ, can you create for H T M L div box, ठीक है। इतना मैंने इसको प्रॉम्प्ट दिया और देखिए क्या करता है। देखिए यहाँ पे कोडिंग लिख के दे दिया, एच टी एम एल लिख के दे दिया एकदम सी एस एस के साथ, और वो भी बहुत ही फास्ट लिखा है। जैसे कि यहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा बहुत ही ज़्यादा फास्ट लिखा है, पहले इतना फास्ट नहीं वर्क करता था। जो इसका नेक्स्ट एग्जांपल है जिसमें इमेज वाला फीचर्स है, उसको एक बार हम देख लेते हैं। जैसे कि मैं न्यू चैट यहाँ पे ले लेता हूँ और कोई भी इमेज को अगर आप अपलोड करेंगे ना यहाँ पे, तो उसका चीज़ें दे देगा। जैसे कि मैंने गूगल पे ही गया, ठीक है, और यहाँ पे क्या करते हैं ना, गूगल का स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। जैसे कि गूगल का जो लोगो है इसका मैं स्क्रीनशॉट ले लिया, ठीक है, और Chat GPT पे आया और नॉर्मली आपको बस पेस्ट कर देना है, कंट्रोल भी पेस्ट किया मैंने। और इससे अगर मैं पूछ रहा हूँ कि what is this, ठीक है, इतना मैं पूछा, ये देखिए क्या आंसर देता है। देखिए यहाँ पे एकदम पूरा डिफाइन करके बता दिया कि this is a logo of the Google, a multi language technology company, सारी चीज़ें डिटेल में बता दिया। बट यहाँ पे आप लोगों को लग रहा होगा ना कि ये चीज़ें तो सिंपल है, है ना, ये चीज़ें तो सिंपल है, ये तो सिंपल कोई भी बता सकता है। बट इसको ना थोड़ा सा कम्प्लेक्स चीज़ें हम पूछते हैं। जैसे कि मेरे पास एक कोड है यहाँ पे, ठीक है, इस कोड में हम इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कराएंगे एंड जो एरर का कलर है इस कलर को चेंज कराएंगे। तो सिंपली हम क्या कर रहे हैं, इस कोड को उठा के भी डाल सकते हैं, बट मैं क्या करूँगा, स्क्रीनशॉट लूँगा, ठीक है। इसको स्क्रीनशॉट ले लिया और यहाँ पे ले जाकर रख दिया। और हमें करना क्या है, यहाँ पे जो कलर है ना, एरर क्लास में जो कलर है, इसको हमें क्या करना है, रेड से ग्रीन कर देना है, ठीक है। तो जैसे मैं यहाँ पे लिख दिया we need to change the dot error colour रेड टू ग्रीन, ठीक है। एक तो ये हो गया। और सेकेंड जो हमारा क्या है, एजेंट लॉगिन एरर में जो बैकग्राउंड कलर रेड है इसको येलो करा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया कि also need to change the agent login error background डाल देते हैं यहाँ पे, background colour red to yellow. इतना डाल के इतना प्रॉम्प्ट मैंने इसको यहाँ पे लिखा, इमेज डाल दिया और एंटर कर दिया। ये देखिए इमेज देख के आपको कोड लिख के दे देगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हो। देखिए यहाँ पे एकदम प्रॉपर वे में कोड और पूरा मैंने तीन लाइन का कोड लिखा था, जो कि बीच वाला जो कोड है ना, एम्प्टी फॉन्ट जो भी है ये वाला, इसमें कोई चेंजेज मैंने नहीं बोला था, तो कोई चेंजेज नहीं किया। अब इसको उठा के मैं लेके चलता हूँ अपने कोड एडिटर में और वहाँ पे देखता हूँ कि इसका कलर चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। तो मैं ऊपर वाला जैसे कोड है वैसे के वैसे ही रहने देता हूँ, नीचे मैं पेस्ट करता हूँ। ये देखिए मैंने क्या बोला था कि एरर वाले को ग्रीन करना है, ग्रीन कर दिया, और जो नीचे एजेंट लॉगिन एरर है इसको येलो करना था, येलो कर दिया, और प्रॉपर कमेंट भी डाल दिया यहाँ पे कि चेंज कलर टू ग्रीन और चेंज कलर टू येलो, और इसमें आपको टाइम भी नहीं लगा। तो इस तरह से करके आप कोई भी स्क्रीनशॉट यहाँ पे डाल सकते हैं और उसके बारे में पूछ सकते हैं, उसमें कुछ भी एडिटिंग करा सकते हैं, आप कुछ भी करा सकते हैं। तो ऐसे करके बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो Chat GPT से आप करा सकते हैं। जैसे कि आप कोई डिज़ाइन का स्क्रीनशॉट Chat GPT को शेयर कर सकते हैं और आप उसको बोल सकते हैं कि ये मेरा डिज़ाइन है, इसको थोड़ा सा मुझे इम्प्रूव करने की नीड है, इसके अकॉर्डिंग आप थोड़ा सा देख लीजिए कि कैसे इसको इम्प्रूव करेंगे। आपको बहुत सारे चीज़ें वहाँ से प्रोवाइड कर देगा, एग्जाम्पल बोलिएगा तो एग्जाम्पल का भी बहुत सारा लिंक देगा। तो ऐसे करके बहुत सारा हेल्प मिलने वाला है जो Chat GPT 4o नया अपडेट आया है उससे। तो गाइज आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।